नमस्कार आदाब, मैं हूं फरहान और SPN9 के इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। nrc, caa और npr हिंदुस्तान में एक ये इतनी बड़ी समस्या बन चुकी है कि जहां कारोबार ध्वस्त पड़े हैं, प्रदर्शनकारी कारोबार छोड़कर प्रदर्शन करने आ रहे हैं। यदि कारोबार करने जाते हैं तो अपने आने वाले वंशजों को क्या मुंह दिखाएंगे कि आप कैसे भारतीय नहीं रह गए, किस तरह आपकी नागरिकता छीन ली गई। जब विरोध करने का दौर था तो हम दुकानों पर बैठे थे, कमाई कर रहे थे और हमने आपके साथ कितनी बड़ी नाइंसाफी कर दी। क्या आने वाली पीढ़ी को यही बातें समझाते नजर आएंगे? इसी को लेकर आज प्रदर्शन में उतरे हैं तमाम लोग। केवल muslim समुदाय ही इस प्रदर्शन में नहीं उतरा हुआ है, बल्कि हिंदू समुदाय भी कांधे से कांधा मिलाकर साथ दे रहा है। भले ही वह संख्या में कम हो सकता है, भले ही उन लोगों की संख्या ज़्यादा है हिंदू समाज में जो भारतीय जनता पार्टी के साथ समर्थन में है इस कानून को लेकर। समर्थन में भी जो लोग हैं तो उन्हें इस बात का डर ही नहीं है कि उनकी नागरिकता चली जाएगी, बल्कि भय तो सिर्फ muslim समुदाय को है। यदि वह स्पष्ट नहीं कर पाते हैं, कागजात पेश नहीं कर पाते हैं, तो आखिर वह कहाँ जाएंगे? क्या उन्हें अपना घर छोड़ना पड़ेगा? क्या बच्चे स्कूलों में भी नहीं पढ़ पाएंगे? डिटेंशन सेंटर में रहना पड़ेगा या देश से निकाल दिया जाएगा? ऐसी तमाम मुसीबतें हैं और तमाम ऐसी बातें आगे आने वाले समय में होने वाली है, जिसको सोचकर अभी प्रदर्शन में जुटा हुआ है muslim समुदाय। गोलियां चलाई गई, हिंसा की घटनाएं सामने आई, सरकार द्वारा प्रताड़ित किया गया उत्तर प्रदेश के अंदर, लेकिन प्रदर्शन कम नहीं हो रहे हैं। इस दौरान muslim समुदाय की हिम्मत और बढ़ती हुई नजर आ रही होगी, उसकी ताकत में और इजाफा हुआ है। यह इजाफा किस बात को लेकर हुआ है, इस बात पे आज हम चर्चा करते हैं। जहां एक और muslim समुदाय का साथ कांधा से कांधा मिलाकर हिंदू समुदाय भी दे रहा था, शाहीन बाग के प्रदर्शन में कश्मीरी पंडित भी शामिल हुए, वहीं अब यह देखने को मिल रहा है पश्चिम बंगाल के kolkata में, हम kolkata की बात कर रहे हैं, यहां यह देखने को मिल रहा है कैथेड्रल, संत पॉल कैथेड्रल नाम का की जगह है, यहां पर हजारों की तादाद में भीड़ इकट्ठा हुई और march निकाला गया, जिसमें sikh समुदाय और ईसाई समुदाय ने शिरकत की, वह भी कांधे से कांधा मिलाकर खड़े हुए। बहुत ही अब एक मुसीबत बढ़ती हुई नजर आ रही है केंद्र सरकार की, जिस तरह sikh समुदाय भी उतर आया है और ईसाई समुदाय भी कांधे से कांधा मिलाकर उतर आया है। हम आपको बता दें कि दिल्ली विधानसभा चुनाव में अकाली दल को जो 4 सीटें मांग रहा था, भारतीय जनता पार्टी उसे केवल 1 से 2 सीटें देना चाहती थी।
अकाली दल के अंदर गुस्सा आ गया, रोष की भावना आ गई और उन्होंने यह तय कर लिया कि हम दिल्ली विधानसभा चुनावों में लड़ेंगे ही नहीं, बल्कि भारतीय जनता पार्टी खुद अकेले लड़े और वह गठबंधन तोड़कर वापस पंजाब लौट गए। दिल्ली विधानसभा चुनावों में नहीं दिखाई देगा अकाली दल। तो वहीं अकाली दल के वरिष्ठ नेता हैं manjinder singh sirsa, उन्होंने भी यही बात कही जो बातें लगातार कही जा रही थी कि यह कानून अल्पसंख्यकों के खिलाफ है, संविधान के खिलाफ है, उनका इसमें हित बिल्कुल नहीं दिखाई देता है मुसलमानों का, बल्कि जो किसी वजह से कागजात नहीं बनवा पाए हैं, दस्तावेज नहीं है, या फिर उन पर कभी ज़मीन नहीं रही है, कोई घर नहीं रहा है, सदा से ही घुमक्कड़ रहे हैं। घुमक्कड़ से मेरा मतलब है घुमंतु जिसको बोलते थे, जिनके घर नहीं होता था, खाना बदोश की तरह वह एक जिले से दूसरे जिले में, एक राज्य से दूसरे राज्य में जाते रहे हैं। आखिर वह कहाँ से अपनी नागरिकता को प्रस्तुत कर पाएंगे, स्पष्ट कर पाएंगे सरकार के सामने? कहाँ से वह दस्तावेज लाएंगे जो उनके पास हैं ही नहीं? और उनको यह भी नहीं पता है कि वो भारत से पहले किस देश के थे। भले ही वह किसी अन्य देश से आए हों, लेकिन वह कैसे इस बात को स्पष्ट कर पाएंगे कि वह किस देश के हैं और कौन सा देश उन्हें अपनाएगा। तो यहां पर sikh समुदाय और ईसाई समुदाय ने जो साथ दिया है यहां पर muslim समुदाय का, वह वाकई में अतुलनीय है, अद्वितीय है यहां पर। लेकिन केवल muslim समुदाय की ही बात नहीं है, बल्कि भारत के संविधान को बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। सभी जितने भी प्रदर्शन हो रहे हैं वहां संविधान की प्रस्तावना को पढ़ा जा रहा है। अब तक संविधान के बारे में जितनी भी बातें नहीं होती थी, संविधान का नाम कभी-कभी किसी टीवी डिबेट में सुनने को मिल जाता था असदुद्दीन ओवैसी की तरह नेताओं से, या फिर आरएसएस के नेताओं से, या फिर मौजूदा जो प्रधानमंत्री होते थे, कुछ लोगों के मुंह से ही सुनने को मिलता था जो अच्छे नेता होते थे या समझते थे उस बात को, ना कि आम नागरिक संविधान की बात करता था। लेकिन इस समय में आम नागरिक संविधान की बात कर रहा है। जिस तरह से ईसाई और sikh समुदाय उतर आया है अब इस आंदोलन को लेकर मुसलमानों के साथ, तो आपकी राय बहुत ही आवश्यक है इसमें। क्या भारतीय जनता पार्टी को अब और अधिक मेहनत करनी पड़ेगी? क्या भारतीय जनता पार्टी को बैक फुट लेना पड़ेगा? कानून को रद्द करना पड़ेगा? इन सभी सवालों का जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। कार्यक्रम को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।